Hello friends, welcome back to my YouTube channel Teachinfo Smart में। इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं वृद्धि संधि। जैसा कि आपको पता होगा, मैंने आपको गुण संधि पढ़ा दिया है, दीर्घ संधि पढ़ा दिया है और आज मैं आपको पढ़ा रहा हूँ वृद्धि संधि। तो ध्यान से देखिएगा, इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है और वीडियो को देखने के बाद में आपको किसी प्रकार से वृद्धि संधि में कहीं पर भी दिक्कत नहीं आएगी, ये मैं आपको श्योरिटी के साथ कह सकता हूँ। तो देखिए, शुरुआत में समझ लीजिएगा पहले यहाँ पर क्या है कि देखिए, छोटा आ और बड़ा आ, इनके बाद में अगर आता है ए या फिर ऐ, तो ये हमेशा ऐ बन जाता है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। और अगर छोटा आ और बड़ा आ प्लस ओ और औ आता है तो वो औ हो जाता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। इन दोनों के बाद अगर ओ आए तब भी औ हो जाएगा और इनके बाद में अगर ओ औ आएगा तब भी औ ही हो जाएगा। तो ये कॉम्बिनेशन आप देखिएगा, यही कॉम्बिनेशन इसमें चलता है। तो ये कॉम्बिनेशन आपको याद रखना है। बाकी मैं आपको अब बता देता हूँ, एक एक शब्द को बताऊंगा कैसे आपको बनाना है। शुरुआत करते हैं। यहाँ पर देखिएगा लिखा हुआ है, अगर जो है आता है छोटा आ प्लस ऐ तो ये ऐ बन जाता है। देखिए कैसे होता है, जैसे लिखा हुआ एक, एक लिखा हुआ है, तो जब एक बोलते हैं तो एक कैसे बोला जाता है, देखिए एक, तो एक के बाद में ये का के बाद में आ भी, आ की ध्वनि निकलती है। जैसे मैं बोलता हूँ एक, एक, देखो आ बोल रहा हूँ, लास्ट में आ निकलता है, अंत में आ की ध्वनि निकलती है, छोटा आगे। देखिए एक, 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 देखिए आ निकल रहा है ना, तो यहाँ पर आ छिपा हुआ है, तो आ प्लस ए, यहाँ पर इस शुरुआत में देखिए ए लिखा हुआ है, ठीक है, तो ए लिखा हुआ है, तो इनके इनके दोनों के मेल से क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, मतलब कि ए की मात्रा। अब ये भी ये भी ध्यान रखिएगा कि ए की मात्रा लगेगी किस पर, तो ये वाला जो पहले शब्द का जो अंतिम वर्ण होगा उसी पर ए की मात्रा लगेगी। तो देखिए अब आपको यहाँ पर समझ में आ गया होगा कि इस का के बाद में जो ध्वनि अंत में निकल रही है वो छोटा आ की निकल रही है और यहाँ पर ऑलरेडी लिखा हुआ है ए, तो ये ए हो जाएगा। देखिए यही कॉम्बिनेशन बन गया, ठीक है। तो सिंपल सा है, ये ये बन जाएगा, ठीक है, ए बन जाएगा, यही बन जाएगा। और जब यहाँ पर देखिए मैंने आपको बताया कि ये इसकी जो मात्रा है वो इस का पर लगेगी, क्योंकि इस पहले शब्द के अंतिम वर्ण पर लगेगी। ये देखिए बीच में लग गया, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा। तो एकाएक हो गया, ये एकाएक हो गया, कई बार एग्जाम में आया है, वृद्धि संधि है ये। वैसे यहाँ पर भी आप कर सकते हैं। तो देखिए लोक, लोक धन ऐषणा लिखा हुआ है, ठीक है। तो का के बाद में आ का उच्चारण आएगा, ध्वनि जो है आ की निकलेगी अंत में, का का लोक, लोक आ रहा है ना लास्ट में, तो आ धन ए, तो फिर यहाँ पर देखिए का पे आई की मात्रा हो गई तो लोक ऐषणा हो जाएगा, वृद्धि संधि है। वैसे और भी आप बना सकते हैं, इसमें भी देख सकते हैं। वित्त, तो वित्त जब मैं बोल रहा हूँ वित्त, तो देखिए वित्त के बाद में ता के बाद में आ की ध्वनि आ रही, छोटा आ की ध्वनि आ रही है, ठीक है। और ये ए जो है ए ऑलरेडी लिखा हुआ है, तो इन दोनों को मिला के क्या होगा, ऐ की मात्रा लग जाएगी, ठीक। तो ऐ की मात्रा इस पर ता पे लगेगी क्योंकि पहले शब्द का अंतिम वर्ण यही है, ठीक है। तो देखिए क्या हो गया, ये वितैषणा हो जाएगा, ऐ की मात्रा लग गई इस पर, वृद्धि संधि है। धनेषणा हो जाएगा, ये देखिए हो गया, क्योंकि ना की बात अगर धन बोलते हैं धन, तो धन में ना बोलते हैं जब लास्ट में अंतिम में, तो अंतिम में ध्वनि छोटा आ के निकलती है, धन धन आ देखो निकल रहा अंत में, धन आ निकल रहा है, ठीक है। तो वैसे ही और यहाँ पर ही ऐ लिखा हुआ है तो छोटा आ और ए मिलके ऐ हो जाते हैं, ठीक है, ऐ। और ये ऐ की मात्रा इस वाले पे लगती है जो अंतिम वर्ण होता है पहले शब्द का, तो धनेषणा हो जाएगा और ये वृद्धि संधि हो जाएगा। वैसे आगे यहाँ पर भी आप अब देख लीजिए, छोटा आ प्लस ऐ बराबर ऐ होगा। अगर छोटा आ के बाद में ए आए या फिर ऐ आए तब यही होगा, दोनों केस में यही होगा, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पर मत धन ऐक्य, और ये भी ध्यान रखिएगा जो भी मैंने इस वीडियो में शब्द लिया है वो बार बार एग्जाम में रिपीट हो रहे हैं, तो यहाँ से आपका कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जा रहा है और चीज़ें आपके रिवीजन भी हो जा रही हैं जो कि आपके एग्ज़ाम से संबंधित हैं और बहुत ही महत्वपूर्ण है, जो कि बार बार एग्ज़ाम में पूछा जा रहा है। तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ मत धन ऐक्य, ठीक है। तो मत अगर मैं ता बोल रहा हूँ तो ता के जैसे आप भी बोल लीजिए मत मत, तो ता बोलेंगे तो अंत में आ की ध्वनि निकलती है, ठीक है, छोटा आ की ध्वनि निकलती है। और यहाँ पर ऐ लिखा हुआ है ऐ, तो ये दोनों मिलके क्या हो जाएंगी, ये ऐ हो जाएंगे। तो ता पर, इस ता पर ऐ की मात्रा लग जाएगी, तो यहाँ ऐ की मात्रा लग गई है तो ये मैतक्य हो गया है, वृद्धि संधि है। वैसे इसमें भी हो जाएगा, विचारैक्य हो जाएगा, वृद्धि संधि है, क्योंकि रा के बाद में छोटा के का उच्चारण आता है, विचार आ आया ना, और यहाँ पर ऐ लिखा हुआ है, तो इन दोनों को मिला के आई की मात्रा हो जाएगी और लगेगा किस पे मात्रा, इस अंतिम वाले वर्ण पर, तो विचारैक्य हो जाएगा, रा पर आई की मात्रा लग गई है। वैसे आगे देखेंगे लिखा हुआ है भावधन ऐक्य, ठीक है, भावधन ऐक्य, तो भाव वह जब बोलते हैं तो वह का उच्चारण जब करते हैं तो आ का भी उच्चारण ध्वनि आता है लास्ट में। देखिए भाव आ आ रहा है ना अंत में, तो ये आ जाएगा। मतलब कहने का मतलब ये है कि वाह भी बोल रहा हूँ और वाह के बाद में देखिए आ भी आ रहा है, आ छोटा आ का उच्चारण आ रहा है, ठीक है। भाव भाव देखिए आ आ रहा है ना अंत में, तो आ प्लस ऐ ये दोनों ये दोनों मिलके क्या हो जाएंगे, ऐ हो जाएंगे, ठीक है। तो ये देखिए वाह पर इस पर मात्रा लगेगी क्योंकि ये पहले शब्द का अंतिम वर्ण है, तो ये हो जाएगा भावेक, भावेक होगा, वृद्धि संधि है। आगे देख लीजिएगा, वैसे विश्वधन एक क्या है, तो ये भी विश्वैक जो है विश्वैक्य हो जाएगा और वृद्धि संधि है। वा के बाद छोटा आ का उच्चारण और अ यहाँ पर है तो दोनों मिलके हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिएगा, अब यहाँ पर अगर बड़ा आ के बाद में अ ए आता है तो ऐ हो जाएगा, ठीक है, ये भी ध्यान रखिएगा। अब देखिए बड़ा आ का मतलब क्या है, लिखा हुआ सदा धन एव, तो सदा जब दा बोल रहा हूँ तो बड़ा आ की ध्वनि आ रही है अंत में, सदा आ, देखो आ रहा है ना, और ये ऐ लिखा हुआ है यहाँ पर तो ये ऐ हो गया। अब ये दोनों मिलके क्या हो जाएंगे, ऐ हो जाएंगे। अब ये ऐ की मात्रा लगेगी किस पर, इस दा पर लगेगी, तो देखिए देखिए क्या हो गया, सदैव हो जाएगा, ठीक है। तो दा पर मात्रा लगी तो सदैव हो जाएगा, सदा धन एव बराबर सदैव, वृद्धि संधि होगी। आगे देखिए तथा धन एव लिखा हुआ है, तथा ये बड़ा आ का ध्वनि निकल रही है अंत में, और प्लस ए की यहाँ पर ए लिखा हुआ है, तो ये दोनों मिलके क्या हो जाएंगे, ऐ हो जाएंगे। अब ऐ की मात्रा बढ़ेगी किस पर, था पर लगेगी, तो ये हो जाएगा तथयो, वृद्धि संधि है। आगे देख लीजिएगा, देखिए यहाँ पर अगर बड़ा आ और ऐ आता है तब भी ऐ ही होगा, ठीक है। तो देखिए महा, महा में जब मैं महा बोल रहा हूँ, हा महा आ आ, देखो आ रहा है ना अंत में आ की ध्वनि भी निकलती है साथ में, हा तो निकल ही रहा लेकिन आ की भी ध्वनि निकल रही है, और प्लस ऐ हो जाएगा, तो ये दोनों मिलके क्या हो जाएंगे, ऐ ही बनेंगे, तो हा पर जो है ऐ की मात्रा बढ़ जाएगी। देखिए ये यहाँ पर हो गया महेश्वर, ये महेश्वर। देखिए एग्जाम में जब आप देखेंगे तो वहाँ पर क्वेश्चन में आपको आंसर में महेश्वर भी लिखा होगा, तो महेश्वर नहीं महेश्वर होगा। देखिए है आई की मात्रा होगी, ध्यान रखिएगा, वृद्धि संधि है ये। रामाधन ऐश्वर्य रामेश्वर हो जाएगा, रामेश्वर भी, भी आपको जो है जो है ऑप्शन में मिल जाएगा, लेकिन रमेश्वर होगा, ध्यान रखिएगा, रमेश्वर्य। तो ध्यान रखना है आपको इस तरीके से, क्योंकि यहाँ पर माँ का बोलेंगे तो माँ, जब रमा बोलेंगे तो देखिए आ का भी ध्वनि निकल रही है और अ यहाँ पर लिखा है यहाँ पर, तो ये दोनों मिलके अ हो जाएंगे, और इस अ की मात्रा बढ़ेगी किस पर, माँ पर बढ़ेगी, क्योंकि पहले शब्द के अंतिम वर्ण पर बढ़ती है, तो रमेश्वर्य हो जाएगा, वृद्धि संधि है। आगे देख लीजिएगा, अगर आता है छोटा आ धन ओ तो ये औ औ में बदल जाता है। देखिए छोटा आ धन औ, ये किस ओ होगा, सॉरी ओ होगा, ठीक है, तो ये औ में बदलेगा। देखिए कैसे, जल, जल बोलते हैं तो ला जब बोलते हैं तो ला के साथ में छोटा आ का भी ध्वनि निकलती है, जल, देखिए आ निकला तो छोटा आ, और वैसे ही यहाँ पर ओ लिखा हुआ है देखिए, तो ये ओ हो जाएगा, और इन दोनों को जब मिलाएंगे तो बन जाएगा औ, और ये औ की मात्रा किस पर लगेगी, पहले शब्द के जो है अंतिम वर्ण पर, तो ये हो जाएगा जलौध, ठीक है, जलौध हो जाएगा क्योंकि औ बन गया, वृद्धि संधि है। वैसे आगे भी अब आप देख लीजिए, यहाँ पर वन बोलेंगे तो वन आ की ध्वनि निकल रही है, प्लस ओ लिखा हुआ है, ठीक है, और ये दोनों मिलके क्या हो जाएंगे, औ हो जाएंगे, ठीक है। औ की मात्रा किस पर बढ़ेगी, पहले शब्द के अंतिम वर्ण पर, ना पर बढ़ेगी, तो ये हो जाएगी वनौषधि, वृद्धि संधि है। वैसे आप यहाँ पर भी देख सकते हैं, परम धन ओज बराबर परमौज होगा और वृद्धि संधि होगी, नियम मैंने बता ही दिया आपको, ठीक है। यहाँ पर भी देख सकते हैं दंत धन ओष्ठ, तो दंतौष्ठ हो जाएगा, वृद्धि संधि है।
सिंपल सा आप देख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देख लीजिए, आ धन ओ होगा तब भी अव होगा, ठीक है। तो परम धन औषध, परम औषध होगा। कैसे होगा देखिए, परम लिखा हुआ है, जब मैं परम बोल रहा हूँ, परम आ आ रहा है ना, छोटा आ का उच्चारण आ रहा है, ये छोटा आ लिखा हुआ है, ठीक है, प्लस अब देखिए यहाँ पर औ लिखा हुआ है तो ये औ लिख दे रहा हूँ मैं, तो ये दोनों मिलके क्या बन जाएंगे, ये दोनों मिलके औ बन जाएंगे। और ये औ की मात्रा बढ़ेगी किस पर, तो ये औ की मात्रा लगेगी जो पहले शब्द का अंतिम वर्ण है उस पर माँ पर लगेगी, तो ये माँ पर लग गया है तो परमौषध हो जाएगा, ये वृद्धि संधि है। बाकी शब्दों को आप ऐसे ही अब मिला के कर सकते हैं। देवधन औदार्य तो देव औदार्य हो जाएगा, वृद्धि संधि है। परम धन औदार्य तो परमोदार्य हो जाएगा और वृद्धि संधि है। वैसे जल धन ओक देख लीजिएगा, इसको मैं बता दे रहा हूँ, ठीक है। देखिए जल आ हो जाएगा, ठीक है, और ये ओ है, ओ हो जाएगा तो ये औक हो जाएगा, ठीक है। औ की मात्रा ला पर लगेगी, इस पर लगेगी, ये लग गई है, ठीक है, तो ये जलौक हो जाएगा, वृद्धि संधि है। तो देखिए ध्यान से, बहुत आसान है, बहुत मैंने बहुत आसानी से समझाने का प्रयास किया और शब्द भी ऐसे लिया है कि आप आसानी से रिलेट करके याद कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर बड़ा आ और धन, बड़ा आ धन ओ बराबर औ हो जाता है, ठीक है। तो वीडियो की शुरुआत में जो मैंने बताया उस पॉइंट को एकदम क्लियरली आप समझ लीजिएगा, तो ये और अच्छा लगेगा आपको करने में। अब देखिए महा बोलता हूँ मैं, महा, तो हा तो हा की ध्वनि तो निकल ही रही है, साथ ही साथ बड़ा आ की ध्वनि निकल रही है, महा महा, देखिए आ निकल रहा है, तो ये बड़ा आ प्लस उसके बाद में ओ यहाँ पर लिखा हुआ है तो ये ओ हो जाएगा, तो ये दोनों मिलके क्या बन जाएंगे, औ बन जाएंगे। अब देखिए यहाँ पर अब औ की मात्रा जो लगेगी वो पहले शब्द के अंतिम वर्ण पर हा पर लगेगी, तो ये देखिए लग गई यहाँ पर हा पर ये, तो क्या हो गया, ये महोजस्वी हो गया, ठीक है, और वृद्धि संधि है। वैसे अब यहाँ पर आप रिलेट कर लीजिए खुद से ही, ठीक है। तो क्या है, यह महाधन ओज है, तो आधन ओ बराबर औ हो जाएगा, तो महोज हो जाएगा, ये वृद्धि संधि है। आगे देख लीजिएगा, लिखा हुआ है आधन औ बराबर औ हो जाएगा ये, तो महाधन औषध लिखा हुआ है, तो आप रिलेट कर सकते हैं यहाँ पर बड़ा आ, ठीक है, और धन यहाँ पर औ है, तो ये दोनों मिलके क्या हो जाएंगे, अव हो जाएंगे। अव की मात्रा हा पर लगेगी, महोषध हो जाएगा। और हा पर क्यों लगेगी मैंने बता दिया है, ठीक है, क्योंकि अंतिम वर्ण पर लगती है पहले शब्द के। महाधन औघ लिखा हुआ है तो इसको आसानी से कर सकते हैं आप। आ लिखा हुआ है बड़ा आ धन औ लिखा हुआ है, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, ये औ हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर जब हा बोलता हूँ तो हा तो ध्वनि निकलती है, साथ ही साथ बड़ा आ की भी ध्वनि निकलती है, तो बड़ा आ की ध्वनि निकल गई और यहाँ पर औ लिखा हुआ है तो ये औ हो गया, तो ये औ की मात्रा हो जाएगी, और बढ़े किस पर, हा पर, तो महोघ हो जाएगा, ठीक है, महोघ वृद्धि संधि हो जाएगी।
आगे देख लेते हैं कुछ अपवाद हैं इसमें। अपवाद का मतलब है अगर बिंब धन ओष्ठ आता है, ठीक है, ओष्ठ अगर लगता है तो ध्यान रखिएगा ये इसमें दोनों केसेस होते हैं, बिंबोष्ट भी हो सकता है और बिंबौष्ट भी हो सकता है। तो ये दोनों आपको एक अपवाद के रूप में याद रखना है, वृद्धि संधि है ये। तो बस दोस्तों छोटी सी वीडियो थी, इंपॉर्टेंट वीडियो है। कहीं पर कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। दीजिए मुझे इस वीडियो में इजाज़त, मिलता हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट कंटेंट के साथ। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।